Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
नमस्कार दोस्तों, आप Crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं कन्नौज मामले की। यहाँ पर एक सपा के नेता पर रेप की कोशिश का मामला दर्ज हुआ है। दरअसल एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें सपा का जो नेता है नवाब सिंह, ये नजर आ रहा है एक बच्ची के साथ और आपत्तिजनक स्थिति में है। इसको लेकर बवाल मच गया। ये जब वीडियो वायरल हुई इसको लेकर मुकदमा दर्ज हुआ, आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन जिस तरह से उत्तर प्रदेश में अब इसको लेकर सियासत गर्मा गई है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको नवाब सिंह यादव के बारे में बताता हूँ। बहुत ही क्लोज रहे हैं, समाजवादी पार्टी के ब्लॉक प्रेसिडेंट भी रहे हैं और अखिलेश यादव और उनके परिवार से जुड़े हुए बताए जाते हैं। हालांकि सपा का अब सपा ने सर किनारा कर लिया इस पूरे मसले को लेकर। बीजेपी ने कहा है कि अब इस मसले को लेकर क्या कहना है समाजवादी पार्टी का। कई लोगों ने ये कहा है कि ये तो कैरेक्टर है समाजवादी पार्टी का, आरोप इस तरह के लगाए हैं। सर, ये जो मामला सामने आया है, इसकी तस्वीरें भी वायरल हो रही है। उत्तर प्रदेश में कभी सपा के एक नेता भी हमने पीछे भी बनाई थी, मोईद, उसका भी मामला सामने आया था जब उसने बच्ची के साथ एक बलात्कार किया था। वो बच्ची भी अभी अस्पताल में एडमिट है, उसका एबॉर्शन भी कराना पड़ा, यहाँ तक स्थिति आ गई। अब ये मामला दूसरा मामला है सपा के नेता का जो कि कन्नौज से सामने आया। क्या कहेंगे सर इसमें?
इसमें दे, देखिए <clears throat> ये मामला चूंकि खुला है तो ऑब्वियसली इसकी जांच पूरी होगी। अब चूँ अब ये मामला एक चूंकि अखिलेश यादव के बहुत नज़दीकी नेता से जुड़ा हुआ है तो निश्चित रूप से इसको लेकर सियासत ज़्यादा होगी। एक एक्चुअली में क्या कंडीशन है, वो कि वो जो वीडियो या जो पिक्चर्स सामने आई हैं वो कितनी सही कितनी फेक हैं, क्योंकि उनके जो कार्यकर्ता हैं, नवाब सिंह के जो कार्यकर्ता हैं या नवाब सिंह के जो फॉलोअर्स हैं, उनका ये दावा है कि ये सब कुछ जो है वो सियासत के तहत की बदौलत हो रहा है और ये सारी चीज़ें फेक है। मगर अभी तक कोई भी ऐसी चीज़ सामने नहीं आई है जिस जो ये साबित करे कि ये फेक है। अब चूंकि वो अखिलेश यादव के बहुत नज़दीकी माने जाते हैं, चूँकि तिरवा वाला इलाका है, तिरवा कन्नौज वाला इलाका है, तो और कन्नौज, इटावा, सैफई ये अखिलेश की कॉन्स्टिट्यूंसी है। तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी में कुछ भी कोई भी नेता अगर किसी भी तरीके के किसी मामले में सामने आता है, लपेटे में आता है, तो निश्चित रूप से उसकी उंगली और उसके छींटे अखिलेश यादव के दामन तक तो जाएंगे। अब पुलिस, अब देखना यह है कि यूपी पुलिस इसकी इंक्वायरी कितनी तेज़ और कितनी सफाई से करती है। क्या वो वाकई में इस पूरे मामले को और लिंगर ऑन करके, ताकि ये मामला जितना ज़्यादा लंबा रहे, रहेगा उतना ज़्यादा इसमें सियासत करने का मौका मिलेगा, या इस मामले को जल्दी से जल्दी करके रफा दफा करना चाहिए।
बताया तो आपको, रविवार की रात हिरासत में लिए गए थे आरोपी को और उसके बाद सोमवार की दोपहर कोर्ट में पेश किया गया, जिसके बाद शाम को जेल भेज दिया गया। सवाल ये उठता है, जो वीडियो भी सामने आई है कि सपा के सर, ये तो एक पहले मोईद खान के बारे में हम देख रहे थे, उसने एक बच्ची को जो है वो प्रेग्नेंट कर दिया, उसके साथ बलात्कार किया और उसके बाद उसको एबॉर्शन कराना पड़ा। अब स्थिति ये है कि वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, पॉलिटिकल अगर एक साइड में रख दे कि भाई ठीक है ये समाजवादी पार्टी का नेता को छोड़ दिया जाए, तो एक तरह से कहा जाए कि एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप तो ये लगाते ही रहते हैं लगातार।
नहीं, इसमें देखो चिराग, इसमें जो मेरी मेरा जो कंसर्न है किसी बात को लेकर वो ये है कि आपने नेता को गिरफ्तार किया, उसको कोर्ट में पेश किया और जेल भेज दिया, आखिर उसकी रिमांड क्यों नहीं ली?
हम्म, हम्म, हम्म,
पुलिस ने उसकी रिमांड क्यों नहीं ली? क्या उससे पूछताछ ज़रूरी नहीं है? पुलिस को उससे पूछताछ नहीं करनी चाहिए ताकि पूरी इंक्वायरी को नए सिरे से पूरा खंगाला जाए?
हम्म,
या फिर आप सरफेस पे कुछ और इंक्वायरी कर रहे हो और इंटरनल कुछ और इंक्वायरी चल रही है?
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं आई आई बॉल रेस करती हैं। तो ऐसे में ये बात पुलिस को या पुलिस को आके सामने आकर ये समझाना पड़ेगा कि हम जो भी कार्रवाई कर रहे हैं उसमें फेयर है सब कुछ और इसमें किसी को भी कोई लिबर्टी या छूट नहीं दी जाएगी। क्योंकि इस पूरे मामले में जो सियासत जिस तरीके से अब सामने आ रही है, लोग इसको लेकर जिस तरह से कमेंट कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे जिस तरह से अपनी बात कह रहे हैं, उससे लग रहा है कि अब ये सारी चीज़ें पॉलिटिकल ओरिएंटेड होती दिख रही हैं।
इसमें सर मैं एक और जानकारी दे दूं, इसके खिलाफ अब तक 16 मामले दर्ज हो चुके हैं, जिसमें अलग-अलग तरह के मामले हैं।
जी हाँ,
सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाना सबसे ज़्यादा मामला है, इसके अलावा मारपीट के भी मामले दर्ज हैं। अब ये कोतवाली शहर में जो मामला दर्ज हुआ है वो सोलहवां मामला दर्ज हुआ है, यानी कि हम साफ कह सकते हैं कि अब इसको लेकर कई सारे आरोप और प्रत्यारोप तो लगाए जा रहे हैं, लेकिन दामन जो है वो नवाब सिंह का साफ नहीं है।
साफ निश्चित रूप से दामन साफ नहीं है और इसके साथ साथ उनकी पार्टी को भी इसका खमियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि कई चीज़ें होती हैं, जब आप जब इस तरह की चीज़ें खुलती हैं तो बहुत से लिंक, बहुत से तार, बहुत सी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्ट होती चलती है। अगर इस मामले में ये नवाब सिंह जिस तरीके से अभी तक पुलिस के घेरे में आए हैं और पकड़े गए हैं, उससे लगता है कि आगे चल के इनकी बहुत सी चीज़ें और सामने आएंगी। अभी तो 16 मामले हैं, हो सकता है ये मामले बढ़ के 20, 25 से 32 तक पहुंच जाएं। तो अभी
जो अभी तक जानकारी निकलकर सर सामने आई है कि ये कॉल जो 112 नंबर पर हुई थी रात डेढ़ बजे के आसपास, इसमें जो लड़की थी उसने बताया था कि वो उसको असॉल्ट कर रहे हैं।
जी हाँ,
ये दरअसल लड़की को एक बहाने से बुलाया गया था और ये कहा था कि नौकरी दिलवाएगा और उसकी बेसिस पर उसके साथ इस तरह की दरिंदगी कर रहा था। इसकी जो कंफर्मेशन की है एसपी अमित कुमार आनंद ने भी की है और ये कहा है कि यादव के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जेल भेज दिया गया है और तमाम जो सबूत है इकट्ठे किए जा रहे हैं। सर ये मामला हम चाहे बरेली के मामले की बात कर लें, चाहे हम इससे पहले मोईद वाले मामले की बात कर रहे हैं, कलकत्ता वाले मामले की बात कर लें।
कलकत्ता जी हाँ,
कलकत्ता वाले मामले में भी डेवलपमेंट लगातार हो रहा है और उसमें तो कितनी हीनियस तरीके से मर्डर किया गया।
उसका मर्डर किया गया है, बिल्कुल।
तो सर इसमें क्या अपडेट निकल कर आ रहा है कलकत्ता वाले मामले में?
किसमें? कलकत्ता में? कलकत्ता वाले मामले में यह है कि अभी उसको जो, जो कल्पित है संजय रॉय, उसको पकड़ लिया गया है और उससे पूछताछ चल रही है। उसने एक्सेप्ट कर लिया है कि हम उसने किस तरह से इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया। लेकिन जो जिस तरीके से वहाँ पे सारी चीज़ें म्यूटिलेटेड हुई हैं अभी तक, उसको लेकर पूरे देश में एजिटेशन है, क्योंकि एक ट्रेनी डॉक्टर के साथ जो घटना हुई है वो घटना किसी भी हालत में मामूली नहीं है, क्योंकि उसके साथ बहुत बुरी तरीके से दरिंदगी के साथ पेश पेश किया पेश आया है। तो इसको लेकर कि वहाँ पे क्यों नहीं बहुत जल्दी से सारी चीज़ें की जाती हैं ताकि ये पूरा केस एक सिरे पर पहुँच सके। इसी बात को लेकर लखनऊ, बरेली, दिल्ली, हर जगह, बिहार, हर जगह के एम्स और सारे सरकारी डॉक्टर्स ने अब हड़ताल शुरू कर दी, उन्होंने ओपीडी बंद कर दी है और ये पब्लिक को परेशान करेगी। तो निश्चित रूप से सरकार का ये कंसर्न है, सेंट्रल गवर्नमेंट को इसमें इंटरवेन करना पड़ेगा, स्टेट गवर्नमेंट को किसी भी सूरत में इस मामले को जल्दी से जल्दी इंक्वायरी को कंप्लीट करके एक सिरे तक पहुंचाना होगा। अगर स्टेट गवर्नमेंट में कहीं किसी तरीके से इसमें बाधा आ रही है तो उसको सेंट्रल एजेंसी को हैंडओवर करना चाहिए ताकि इसका जल्दी से जल्दी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, ये घटना और ऐसी कोई घटना दोबारा ना होने पाए।
बिल्कुल ठीक है गोपाल जी ने, जिस तरह से हमने देखा कोलकाता से घटना सामने आई, आरोपी ने कहा है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, हालांकि ये भी कहा है कि मुझे फांसी दे दो। दूसरी घटना बरेली की थी जहां पर हमने देखा साइको जो किलर था उसको पुलिस ने पकड़ा, वो भी कह रहा था मुझे कोई इस बात की गिले शिक
इस जो बरेली वा, जो बरेली वाला मामला है ये हमको थोड़ा सा सस्पिशियस लगता है पर्सनली। वो इसलिए क्योंकि जिस तरीके से पुलिस ने इसमें एक कह सकते हैं एक कैनवास तैयार किया, उसमें पूरा अपना स्केच रखा और उसको फिर पेंट किया, यानी कि कहीं ना कहीं उसने नौ महीने पहले जब ये मामला पहली बार सामने आया था तभी पुलिस ने दावा किया था कि हमने पकड़ लिया, उसके बाद फिर हत्याएं होती रहीं, फिर अब दावा किया जा रहा है कि हमने पकड़ लिया, तो पुलिस के दावे यहाँ पे क्वेश्चन।
क्वेश्चन मार्क है। इसके अलावा बरेली का जैसे हमने गोपाल जी ने मामला डिस्कस कर लिया, हमने वो भी मामला डिस्कस किया था जिसमें मोईद खान पर तमाम आरोप लगाए गए थे। सवाल ये उठता है, आरोपियों को तो सजा मिल जाती है लेकिन ये घटनाएं थमने का नाम नहीं लेती। कभी मोईद खान के रूप में आरोपी सामने आता है तो कभी आ, संजय के रूप में, तो कभी नवाब के रूप में। आरोपी बदलते हैं, पीड़ित बदलते हैं, लेकिन ये घटनाएं रुकने का नाम नहीं ले रही है। खैर, इस पर हमारी नज़र बनी रहेगी और ऐसे अपराधियों को सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। आप लोगों का इस पर क्या व्यू पॉइंट है ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो कैसी लगी? Thank you.